तो हेलो फ्रेंड्स, काफ़ी लोग यहाँ कमेंट कर रहे थे हमें Flipkart pay later का पैसा bank account में ट्रांसफ़र करना है, लेकिन हमारे पास कोई भी ऐसा ऑप्शन नहीं है जिसकी वजह से, जिसकी मदद से हम लोग अपना पैसा bank account में ट्रांसफ़र कर पाएँ। तो आज के इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी दूंगा कैसे आप लोग इसको कर सकते हो, क्या तरीका होने वाला है, क्योंकि अभी आपको फ्लिपकार्ट में डायरेक्ट कोई भी ऐसा ऑप्शन नहीं मिलता है जिसकी मदद से आप लोग डायरेक्ट यहाँ पे लेटर का पैसा अपने bank account में ट्रांसफ़र कर पाओ। तो देखो, आपको ट्रिक यूज करना पड़ेगा तभी पैसे ट्रांसफ़र कर पाओगे, नहीं तो आप लोग यहाँ से कोई भी पैसा नहीं निकाल पाते हो। अभी मैं आ जाता हूँ अकाउंट में, अकाउंट में आता हूँ और यहाँ पे लेटर वाले ऑप्शन पे टैप करता हूँ। तो यहाँ पे देखोगे जो यहाँ बिल जनरेट हुआ है, यहाँ पे देख रहे हो तेरह हज़ार सात सौ सतहत्तर रुपये और सत्तर पैसे का यहाँ बिल जनरेट हुआ है। क्योंकि टाइम टू टाइम मैं इसको यूज करता रहता हूँ, जब भी मुझे पैसे का ज़रूरत होता है मैं यहाँ से पैसे निकाल लेता हूँ और कोई भी यहाँ चार्ज नहीं देना पड़ता है। हालांकि मुझे लास्ट टाइम चार्ज देना पड़ा था यहाँ सेवनटीन परसेंट का, यहाँ पे देख सकते हो, सॉरी सेवनटीन परसेंट नहीं, सत्रह रुपये सत्तर पैसे का मुझे चार्ज देना पड़ा था। तो आज के इस वीडियो में आपको ही बताने वाला हूँ किस तरीके से आप लोग इसको यूज कर सकते हो और इसका जो भी लिमिट मिला है, देखो पे लेटर का पैसा आप लोग यूज कर पाओगे, यहाँ जो ईएमआई वाला है उसको आप लोग यूज नहीं कर पाओगे। अभी देखोगे पे लेटर में ग्यारह हज़ार पाँच सौ अभी और बचे हुए हैं और इस पैसे को मैं यूज कर सकता हूँ। तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा, सारा कुछ बताऊंगा इस वीडियो में। साथ ही साथ जो लोग चैनल पे पहली बार आए होंगे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और एक काम आपको और करना है, करना क्या है, आपको बेल आइकन को प्रेस कर देना है। इन फ्यूचर कोई भी वीडियो आता है Flipkart pay later या किसी भी पे लेटर से रिलेटेड आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा और आप लोग वीडियो को सबसे पहले देख पाओगे। एक काम आपको और करना है, करना क्या है, सबसे पहले तो आप लोगों को यहाँ से फ्लिपकार्ट सर्च कर लेना है, प्ले स्टोर में आके आओगे और यहाँ से देखोगे आपको अपडेट देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले आप लोग अपडेट करना, अपडेट करोगे तभी आपका पैसा यहाँ ट्रांसफ़र हो पाएगा। अगर आप लोग ये सोच रहे हो कि हम लोग अपडेट नहीं करेंगे और हमारा पैसा यहाँ ट्रांसफ़र हो जाएगा तो ऐसा नहीं होने वाला है। सबसे पहले इसको अपडेट होने देना, थोड़ा सा हम लोग वेट करते हैं, जैसे ही अपडेट होता है हम लोग इसको कर लेंगे ओपन। अब यहाँ पे देखोगे इंस्टॉलिंग पे जा चुका है, जैसे ही इंस्टॉल होता है आपको इसको कर लेना है ओपन। ओपन करोगे कुछ इस तरीके से ये ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद आप लोग यहाँ से देख सकते हो माई अकाउंट का यहाँ ऑप्शन आ रहा है अकाउंट का, इस पर आपको टैप कर देना है। जैसे ही आप लोग टैप करोगे यहाँ पे देख सकते हो क्रेडिट ऑप्शन आ रहा है पर्सनल लोन के लिए Flipkart Axis bank credit card और यहाँ पे देखोगे Flipkart pay later. अब हमें पे लेटर से पैसे निकालने हैं तो Flipkart pay later वाले ऑप्शन पे टैप कर देना है। जैसे ही आप लोग टैप करोगे कुछ इस तरीके से ये लोडिंग लेगा। अब यहाँ पे देखोगे सारा कुछ पहले की तरह आ चुका है, यहाँ पे कोई भी ऐसा नहीं है कि कुछ नया आपको देखने को मिलता है। हाँ, नया आपको ये देखने को मिल रहा है पर्सनल लोन वाला, जिसमें कि आप लोग देख रहे हो पाँच लाख तक का आपको लोन मिल सकता है, लेकिन ऐसा बोला जा रहा है नो पेपर वर्क। अगर आप लोग इसको अप्लाई करते हो तो बहुत सारा कुछ आपसे पूछा जाता है और आपका यहाँ लोन भी रिजेक्ट कर दिया जाएगा। अगर आपका सिविल बहुत अच्छा है तभी आप लोग यहाँ ट्राई कर सकते हो, नहीं तो आपका पैसा यहाँ से नहीं निकलने वाला है, यहाँ से आपको लोन नहीं मिलने वाला है। तो सबसे पहले हम लोग देख लेंगे जो अवेलेबल लिमिट है सोलह हज़ार आठ सौ चौंसठ रुपये अठहत्तर पैसे और जो टोटल अप्रूव्ड हुआ है पचपन हज़ार रुपये यहाँ अप्रूव्ड हुआ है और यहाँ से पैसे सारे मैंने यूज कर लिए हैं। अभी आप लोग यहाँ पे देखोगे तो कोई भी ऐसा ऑप्शन डायरेक्ट नहीं मिलता है। अभी बाई पे लेटर का ऑप्शन आ रहा है, इंस्टेंट रिफंड हो जाएगा, no interest thirty days, one click payment, improve credit score, ये सब आप लोग यहाँ से कर सकते हो। नीचे आओगे केवाईसी स्टेटस आ जाएगा, मैनेज लिंक ऐप और यहाँ पे pricing, fee charge, previous bill सारा कुछ आ जाता है, लेकिन डायरेक्ट ट्रांसफ़र का कोई भी ऑप्शन आपको देखने को नहीं मिलता है। यहाँ पे देखोगे तो आप लोग फ्लाइट के लिए टिकट बुक कर सकते हो, ये ऑप्शन अभी नया ऐड हुआ है, तो अगर आप लोग उसके लिए पैसे निकालना चाह रहे हो तो ये कर सकते हो। स्लाइड करोगे, अब आप लोग यहाँ पे देखोगे शॉपिंग का ऑप्शन आता है, तो शॉपिंग के लिए तो ये था ही, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। अब आपको एक ही ऑप्शन मिलता है, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, सबसे लास्ट आओगे इसको स्लाइड करके और यहाँ पे pay your household bill on Flipkart ये ऑप्शन आता है, तो इस पर आप लोग टैप करोगे। टैप करने के बाद कुछ इस तरीके का ऑप्शन आएगा। देखो टोटल दो ट्रिक मैं बताऊंगा जिससे आप लोग अपना पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हो। फर्स्ट ट्रिक ये होने वाला है, ये इसलिए क्योंकि यहाँ से हमें मिनिमम चार्ज या फिर कह सकते हो फ्री में हम लोग यहाँ से पैसे निकाल लेते हैं। मैं इसी तरीके से पैसे निकालता हूँ, कैसे निकालता हूँ वो मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पे देखोगे इलेक्ट्रिसिटी हो गया, मोबाइल पोस्टपेड गैस हो गया, लैंडलाइन पोस्टपेड हो गया, ब्रॉडबैंड हो गया, water insurance, club association, education fees, housing, municipal taxes, hospital and pathology, cable TV subscription, municipal service, इतना ऑप्शन हो जाता है। लेकिन यहाँ से डायरेक्ट देखोगे रेंट पेमेंट का ऑप्शन भी आपको नहीं मिलता है। यहाँ पे हाउसिंग एंड सोसाइटी पे आप लोग रेंट पेमेंट कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे कुछ चुनिंदा है। यहाँ पे चुनिंदा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे जो भी लिखा हुआ आ रहा है, जो भी आपको यहाँ लिस्ट मिलता है, यहीं आप लोग पेमेंट कर सकते हो। रेंट पेमेंट का ऑप्शन आपको इतना ही मिलता है, लेकिन हमें पैसे निकालने हैं तो उसके लिए क्या करेंगे, अब आपको दो ऑप्शन यहाँ बच जाता है, एडुकेशन फ़ी या फिर हॉस्पिटल एंड पैथोलॉजी। इन दोनों से आप लोग पैसे निकाल सकते हो। तो हॉस्पिटल एंड पैथोलॉजी वाले ऑप्शन पे आ जाएंगे। अब जो भी आपके आसपास हॉस्पिटल है और पैथोलॉजी का है वो आप लोगों को यहाँ शो कर देगा। तो अभी आप लोग देखोगे यहाँ पे ज़्यादा कुछ ऐड नहीं किया गया। तो अगर आपके पास का हॉस्पिटल या फिर पैथोलॉजी शो करता है वहाँ से पेमेंट करोगे। देखो अब इसके लिए भी आपको जुगाड़ करना होगा, वहाँ पे आपका कोई बंदा होगा तभी आप लोग पैसे उनसे ले सकते हो। हाँ, उन्हें आपको चार्ज थोड़ा देना पड़ सकता है क्योंकि कोई भी आपका काम फ्री में नहीं कर देगा। अब यहाँ एडुकेशन फ़ी वाला एक ऑप्शन आता है। अब यहाँ से स्टेट सिलेक्ट करने बोलेगा तो आप लोग स्टेट सिलेक्ट कर लोगे। अब मैंने इसको सिलेक्ट कर लिया। सिलेक्ट करने के बाद अब आपको सिटी सिलेक्ट करना है। देखो अगर आप लोग किसी शहर में रहते हो तो आप लोग सिटी डालोगे, अगर किसी गांव में रहते हो या फिर ऐसे जगह रहते हो जहां कोई आसपास सिटी नहीं है तो आप लोग अपना डिस्ट्रिक्ट डाल दोगे और यहाँ से नेक्स्ट कर दोगे। नेक्स्ट करोगे, अब आप लोग देखोगे यहाँ पे बहुत सारा स्कूल आ चुका है, जैसे आराध्या ज्ञानोदय आ गया, यहाँ पे अरोरा आ गया, कैम्ब्रिज आ गया, सारा कुछ आप लोगों को आ जाएगा। यहाँ पे देख सकते हो जो भी स्कूल है मेरे सारे आसपास है, मतलब मेरे कुछ तो ऐसे स्कूल हैं जो कि मेरे बिल्कुल घर के बगल के हैं, जैसे विद्या ज्योति स्कूल मेरे पास का ही है। अब मैं यहाँ से पेमेंट कर सकता हूँ। अगर कोई भी बच्चा जाता है, जैसे कि काफ़ी सारा बच्चा यहाँ जाता है मेरे आसपास का, और वो लोग मंथली यहाँ से पेमेंट करते हैं, तो मैं करता क्या हूँ, उनका पेमेंट यहाँ से कर देता हूँ और उनके गार्जियन से पैसे ले लेता हूँ। ये ऑप्शन हो गया, यहाँ से आप लोग कर सकते हो। या फिर अब आपको एक ऑप्शन और मिलता है जहाँ से पैसे निकाल सकते हो। इसके लिए क्या करोगे, होम पेज पे आ जाओगे। किसी को भी फ़ोन खरीदना है, मान लो आपके घर में किसी को फ़ोन लेना है या आसपास का कोई भी बंदा हो गया जिनको मोबाइल खरीदना है या कुछ भी खरीदना है फ्लिपकार्ट से, उनका सामान आप लोग यहाँ से बाय कर देना Flipkart pay later से, और आप लोग नेक्स्ट मंथ में पेमेंट कर दोगे और उनसे कैश ले लेना। उनको बोल देना कैश ऑन डिलीवरी नहीं करके मैंने यहाँ पे पेमेंट पहले ही कर दिया, तो आप लोग मुझे पैसे दे दो और आपका जो भी सामान आएगा वो आप लोग ले लेना, या फिर जैसे ही सामान आता है उनसे आप लोग कैश ले लोगे। तो यही तरीका है जिससे आप लोग Flipkart pay later का पैसा यूज कर सकते हो अपने bank account, या फिर बोलते हो अपने हाथों में ले सकते हो किसी और के थ्रू। डायरेक्ट आपको ऐसा ऑप्शन नहीं मिलेगा कि Flipkart pay later का पैसा bank account में ट्रांसफ़र कर पाओ। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ आप लोग समझ गए होंगे Flipkart pay later का पैसा निकालने के लिए अभी आपको क्या करना पड़ेगा। तो अभी हम लोग वीडियो को यहीं करते हैं समाप्त। उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो में।